अध्यक्ष महोदय, जिस संवेदक को जब डिवार किया जाता है उसके बाद वो किसी निविदा में हिस्सा नहीं ले सकते हैं महोदय।
अगर एक चीज माननीय मंत्री जी, जो संवेदक डिबार हुआ और वो निविदा में भाग लिया है, आप उसकी जांच करवा लीजिए। आप पदाधिकारी पर भी जिम्मेवारी तय करवाइए,
ठीक है महोदय, हम लोग दिखवा लेते हैं कि
क्योंकि ये बहुत मामला पूरे bihar स्तर पर भी ये सब होता है, इसको थोड़ा दिखवाइए गंभीरता से।
ठीक है महोदय, उसको हम दिखवा लें,
कब तक कब तक कार्रवाई बता दीजिए,
जल्द उसकी समीक्षा करके हम लोग कार्रवाई करवा लेते हैं।
चलते सदन में बताइए,
ठीक।
बता रहे हैं चलते सदन में।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। सदन में आज Speaker Vijay Sinha ने मंत्री को ही फटकार लगा दी। जहां आपको बताएं कि ग्रामीण कार्य मंत्री Jayant Raj जब खड़े होकर जवाब दे रहे थे तो ठीक इसके बाद Speaker Vijay Sinha ने जमकर फटकार लगाई है और ये कह दिया है कि आखिर पदाधिकारियों पर कार्रवाई क्यों नहीं की जाती। आपको बताएं कि लगातार इस मुद्दे को लेकर सदन में उठाया जा रहा है और विपक्ष की तरफ से ये सवाल उठाए जाते हैं कि कुछ ऐसे पदाधिकारी हैं जिन पर सरकार कार्रवाई नहीं करती है और यही वजह है कि जब ग्रामीण कार्य मंत्री Jayant Raj सवाल का जवाब दे रहे थे तो उनके जवाब से Speaker Vijay Sinha संतुष्ट नहीं हुए और यही वजह है कि उन्हें बीच में टोकते हुए Speaker Vijay Sinha ने कहा कि आपके तरफ से जो जवाब दिया गया है उससे मैं संतुष्ट नहीं हुआ हूं। और ऐसे में ये सवाल भी उन्होंने उठाए हैं कि आखिर पदाधिकारियों पर आप कार्रवाई क्यों नहीं करते, आखिर क्या है ये पूरा मामला, क्यों Speaker Vijay Sinha ने मंत्री Jayant Raj को फटकार लगाई है और क्या कुछ हुआ है सदन के अंदर। छोड़े जाते हैं आपको उस पूरे वीडियो के साथ।
इससे मिल करके और फिर दोबारा टेंडर डालते हैं, दोबारा वो कार्य करते हैं, वैसे पदाधिकारी पर क्या कार्रवाई होती है ये स्पष्ट करिए।
अध्यक्ष महोदय, जिस संवेदक को जब डिवार किया जाता है उसके बाद वो किसी निविदा में हिस्सा नहीं ले सकते हैं महोदय।
अगर एक चीज माननीय मंत्री जी, जो संवेदक डिबार हुआ और वो निविदा में भाग लिया है, आप उसकी जांच करवा लीजिए। आप पदाधिकारी पर भी जिम्मेवारी तय करवाइए,
ठीक है महोदय, हम लोग दिखवा लेते हैं कि
क्योंकि ये बहुत मामला पूरे bihar स्तर पर भी ये सब होता है, इसको थोड़ा दिखवाइए गंभीरता से।
ठीक है महोदय, उसको हम दिखवा लें,
कब तक कब तक कार्रवाई बता दीजिए,
जल्द उसकी समीक्षा करके हम लोग कार्रवाई करवा लेते हैं।
चलते सदन में बताइए,
ठीक।
बता रहे हैं चलते सदन में। श्रीमती साल।